एक्सरसाइज फर्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ये एक्सरसाइज नहीं दी हुई है, बट यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं सॉल्व करने के लिए, तो इन्हें हम सॉल्व करेंगे। ये एक Fun time है, यानी आपको अच्छा लगेगा इसको करके। यहाँ पे देखिए ए एम पी एम के बारे में हम समझेंगे। राइट ए एम और P M to make the sentences correct. यहाँ पे कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं, बट यहाँ पे जो टाइम दिया हुआ है उनके पीछे ना तो ए एम लगा हुआ है और ना ही पी एम। तो ये टाइम हमें पता नहीं चल रहा है कि ये दोपहर के बारह बजे से पहले का है या दोपहर के बारह बजे के बाद का है। तो इन सेंटेंस को करेक्ट करने के लिए हम A M and P M का यूज़ करेंगे। अब देखिए ए एम और पी एम कहाँ लगाते हैं। देखिए twelve midnight to twelve noon, रात के जब बारह बजते हैं और दोपहर के बारह बजे तक ए एम का टाइम होता है। जब कभी भी बारह बजेंगे आप बारह बजे के साथ ए एम पी एम नहीं लगाएंगे। अगर आधी रात के बारह बज रहे हैं तो मिडनाइट लगाएंगे, अगर दोपहर के बारह बजे हैं तो नून लगाएंगे। लेकिन अगर ट्वेल्व बजकर वन मिनट हो गया है, जो आधी रात है उसमें ट्वेल्व बजकर वन मिनट हो गया है, तो आप ए एम लगाएंगे, क्योंकि मिडनाइट से लेके नून तक का जो टाइम होता है वो ए एम का होता है, एंड नून से लेके जो मिडनाइट का टाइम होता है वो पी एम का होता है। अब हम सेंटेंस के अकॉर्डिंग पढ़कर ए एम और पी एम लगाएंगे। यहाँ पे देखिए Raja goes to bed at nine, यानी कि राजा सोता है नाइन बजे। अब सोता तो रात में है, तो यहाँ पे ये जो नाइन का टाइम है यहाँ पे हम पी एम लिखेंगे। I have my lunch at two thirty, मैं मेरा लंच टू थर्टी पे करता हूँ, यानी कि दोपहर के नून के बाद के टू थर्टी है, तो यहाँ पे भी P M. My brother goes to school at seven, school कब जाते हैं? मॉर्निंग में, तो यानी ये आपका ए एम का टाइम है। अब ये आपको करना है। सेकंड देखिए write the time using A M और पी एम, यहाँ पे हमें टाइम लिखना है ए एम पी एम का यूज़ करके। अब देखिए five thirty in the morning, morning में फाइव थर्टी हो रहे हैं तो ए एम का टाइम है ये five thirty A M. Eleven thirty in the evening, अब ये इवनिंग का टाइम है तो यहाँ पे हम पी एम लिखेंगे, यानी इलेवन थर्टी एक तरीके से रात में ही बज गए। Four fifteen in the afternoon, noon के बाद का फोर फिफ्टीन है, यानी कि नून के बाद ये फोर बजकर फिफ्टीन मिनट्स हैं, तो पी एम लिखेंगे। ये क्वेश्चन आप करना डी। अब यहाँ पे देखिए third question, what time will it be, कितना टाइम होगा। देखिए three hours after six forty P M, अगर आपका सिक्स फोर्टी पी एम का टाइम हो रहा है तो आप बताइए थ्री आवर्स बाद कितना टाइम होगा, यानी तीन घंटे बाद कितना समय होगा। तो देखिए सिक्स फोर्टी टाइम हो रहा है, अब हम वन आवर बाद सेवन फोर्टी होगा, टू आवर बाद एट फोर्टी और थ्री आवर्स बाद नाइन फोर्टी, और टाइम पी एम का ही रहेगा तो यहाँ पे हम लिखेंगे नाइन फोर्टी पी एम।
ऐसे ही आपको ये दोनों क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पे फाइव आवर्स आफ्टर बताना है, यहाँ पे टू आवर्स आफ्टर बताना है, यानी कि यहाँ पे एट बज रहे हैं ए एम के, तो फाइव आवर्स बाद कितना टाइम होगा, ये आपको एक आप रफ कॉपी में वॉच बना लेना और अपने अकॉर्डिंग देखना कि फाइव आवर्स बाद कितना टाइम होगा, और यहाँ यहाँ पे ये टाइम लिखना है ए एम पी एम के साथ, जो भी आया आपका ए एम आई या पी एम आई उसके अकॉर्डिंग करना है आपको। ये Fun Time भी आपको Math की बुक में करना है, Math के रजिस्टर में नहीं करना है। देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि we do not use A M और पी एम विद ट्वेल्व, कि जब कभी भी ट्वेल्व का टाइम होता है, चाहे वो आपका मिडनाइट में हो या नून में हो, तो उसके पीछे ए एम पी एम नहीं लगाते। Thank you.